नवस्कार आप देख रहे हैं न्यूज वाल इंडिया, मैं हूँ आपके साथ जोहे से नासा का जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप नासा के सबसे बड़े और एडवांस टेलिस्कोप में से एक है इसने बरफीले ग्रह नेप्चून की शांदार तस्वीरे ली है नासा के मताबिक जेम्स वेब स्पेस टेलिसकोप ने पहली बार नेप्चून की तस्वीरी ली है नासा की तरफ से जारी प्रेस रिलीज में इस बात की जानकारी दी गई है नेप्चून एक्सपर्ट हीरी हैमल ने कहा कि यह तीन दशकों में पहली बार है जब हमने इन नए धूल भरे रिंग्स को देखा कई पतले रिंग्स के अलावा नई तस्वीरों से नेप्चून के हलके धूल भरे बैंट्स भी नज़र आ रहे इसके पहले साल 1989 में वोजएर 2 प्रोब ने नेप्चून की तस्वीरे ली थी वोजएर 2 प्रोब ने नेप्चून ग्रह के चारों तरफ एक धूंदली रोश्णी के घेरे को देखा तो जरूर था लेकिन तस्वीरे धूंदली थी आपकी चानकारी के लिए पता दे कि नेप्चून हमारे सौर मेंडल का सबसे दूर का ग्रह है पहले प्लूटो था लेकिन अब वो ग्रहों में गिना नहीं जाता है खैर धर्ती से नेप्चून की दूरी 432 करोड किलो मीटर है ठंड अंधेरा और सूपरसोनिक हवाओं से घिरे नेप्चून को बर्थ के दानव के तौर पर भी जाना जाता है ये ग्रह धर्ती की तरफ जुका हुआ है और आपको ये भी बता देते हैं कि सूरच का एक चक्कर पूरा करने में इसे 164 साल लगते हैं जियोलोजिस्ट को अभी इसके उतरी धुरूफ की कोई फोटोग्राफ या कोई जानकारी नहीं मिल पाई है हीडी हैमल का कहना है कि नेप्चून के चारो तरफ मौझूद धूनले बैंड्स को हम पहले बार साफ तौर पर देख पा रहे हैं ये चल्ले सामाने तस्वीर में नजर नहीं आते हैं इसलिए जेम्स्वेब स्पेस टेलिस्कोप के इंफ्रारेड तस्वीरों की मदद ली गई है नेप्चून पर बहुत ज्यादा मात्रा मेमी थेन है और इसलिए ये आम तौर पर नीले बिंदू जैसा दिखता है इस टेलिस्कोप के इंफ्रारेड कैमरा ने इसके चारों तरफ के छलों को सफेद रंग में दिखाया है जमस्वेब ने नेप्चून के चौदा ग्याद चंद्रमाओं में से साथ की तस्वीरे भी ली है जिन में इसका सबसे चमकदार चंद्रमा ट्राइटन भी दिख रहा है बात करें जमस्वेब की तो इसको अभी अंतरिक्ष में गए सिर्फ आठ महीने हुए है लेकिन उसने पूरी दुनिया को अंतरिक्ष की एक नई दुनिया से रूबरू करा दिया है इसके पहले अगस्त महीने में इसने ब्रस्पती ग्रह के ग्रेट रेड स्पॉर्ट और औरोरा यानिकी धुर्वीय रोश्नी की रंगीन तस्वीरे खीचकर सबका मन मोह लिया था आज के लिए बस इतना ही दीज़े जाज़त नमस्कार